आप सिर्फ पूज इतना बताईए कि CM का जो order है वो किस तरीके से आता है उसकी क्या विवस्ता होती है क्या नहीं हमें समविधार में मुख्यमंतरी का order आने के लिए या cabinet में मुख्यमंतरी की कोई बात पहुचने के लिए निर्देश जाने के लिए देखिए cabinet meeting के जरीए होता है और cabinet meeting में स्वयम मुख्यमंतरी प्रस्तूत होते हैं या फिर cabinet की फाइल उनके पास जाती है हम जिन चीजों की बात कर रहे हैं वो cabinet का उसका कोई लेना देना है यह लोग बेफाल तू cabinet cabinet बोल रहे हैं जैसे मतलब मैं कह रहा हूँ ना शुरुआत से इनका एक ही मकसद है कि आज बेफजूल की चीजे बोलते रहें लोगों को घुमाते रहें लोगों ने अर्विन केजरिवाल जी को अपनी दिक्कते ठीक करने के लिए लग किया है और अगर आपको दिक्कत हो रही है यह जो सवाल उठा रहे हैं सुबासे आखिरे क्यों अभी एक्सपोस कर देते हैं शेजाद पूनवाला की सवाल सारे बचकाने हैं चलिया आप मुझे बता दीजी कि यह जो मुख्यमंतरी की तरफ से जो भी ओर्डर आ रहा है जो भी पढ़ रहे हैं बस इसका एक बार सोर्स बता दीजी और एक बार मुझे बता दीजी कि यह मानने को तैयार है. और आ वह बिंदो ने दिया, मैं उसमें नहीं जा रहा हूं, और वो कोई ही ही नहीं बेसिस्ट, क्योंकि उसका बेसिस्ट बिल कर रहा है, वो कम्पनी का चले ही, वो कम से कम उसपर बोल तो रहे हैं, आप तो मुझे सोरस ही बतार रहें, उनका स्टेट गलत है अपने समय में बता दू आप अपने समय में बताईए अपने समय में बताईए एक दिन पहले रिमांड देने से पहले एक दिन पहले सौरब जी ने इस पर प्रेस कॉंफरेंस की आपके लॉयर्स ने इसको अपील की आपके लॉयर्स हाइप कोड गए हाइप कोड में भ काम नहीं कर सकती आपको चिंता नहीं कि CMO कौन चला रहा इस वक्त CMO के सबसे वरिष्ट अधिकारी CM is in jail वो टाइप करनी रहें उनका access कौन से officer के साथ आप बतानी रहें आप बताइए न कि किस officer को उन्होंने CMO में बोला जिसने टाइप करके आतिशी को दिया और किस officer को उन नहीं थी आप राबड़ी मॉडल अपना सकते उसमें कौन सी बड़ी बात है पर ये बताइए कि संविधानिक प्रक्रिया जिसमें बहुत clear-cut है और ये तो CM बिना विभाग वाले CM है ये CM बिना विभाग वाले CM चुनाव से ठीक पहले पंजाब में एक बड़ा जटका रवनीत सिंग बिट्टू के रूप में कॉंग्रस को लगा है वो भारते जनिता पार्टी में शामिल हो गए हैं ये बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं लुद्याना से कॉंग्रस के सांसद हैं रवनीत सिं चुनाव से पहले ये कितना बड़ा जटका कॉंग्रस के लिए हो सकता है तो ये पड़ी खबर इस वक्त के आपको बता रहे हैं एक तरफ अरविन केजरिवाल को लेकर सियासी घमासान मचा हुआ है पूरा इंडिया गटबंदन अरविन केजरिवाल को लेकर साथ आता वो कॉंग्रस को लग रही है पंजाब में भी अब ये जटका कॉंग्रस को लग गया है कि बाद एक कॉंग्रस का हाथ चोड़ कर जो नेता है और कोई छोटा मोटे नेता नहीं बलकि जो बड़े-बड़े कर्दावर लीडर्स है जिनके पास कई पद रही है ऐसे नेता भी कॉंग्रिस को छोड़कर चुनावों से ठीक पहले बीजेपी के साथ शामिल हो रही है हाला कि विपक्ष का आरोप यह है कि ओपरेशन लोटस के तहट बीजेपी की तरफ से सब कुछ करवाया जाता है बीजेपी जानबूज कर नेताओं को तोड़ने की मिल सकते हैं तो यह जटका पंजाब में लगा है कॉंग्रिस छोड़का रवनीत बिट्टू बीजेपी में शामिल हो गए है बड़ा जटका लगा है लुद्याना से सांसद है रवनीत सिंग बिट्टू उधर देखे अरविंद केजडिवाल को लेकर तो सियासी घमासान बचा ही हुआ है और एक के बाद एक जटके जो है वो ज़रूर गटपंदन को लगते हुए नसर आ रहे है